गनतंत्र दिवस के दिन देश का पहला लाल डोरा मुक्त हुआ करनाल जिले का सिर्सी गाउं एतिहासिक शनों का बना गवाः कारेक्रम में मुख्यमंत्री मनोहर लाल खटर वा उपमुख्यमंत्री दुश्यंत चोटाला ने की शिर्कत लाल डोरा मुक्त गाउं सिर्सी के ग्रामीनों को टाइटल डीड किये गए वित्रित इस मौके पर मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने परिवार समर्दी वा परिवार पह चानपत्र योजना का भी किया शुबारम करनाल का गाउं सिर्सी आज 71 गरतंत्र दिवस के दिन देश का पहला लाल डोरा मुक्त गाउं बन गया हर्याना के मुख्यमंतरी मनोहन लाल खटर उपमुख्यमंतरी दुशियन चोटाला ने ग्रामिनों को उनकी प्रॉपर्टी की ट सिर्सी गाउं के लोगों को उनकी प्रॉपर्टी वा प्लाटो का मालिकाना हक मिल गया है जिस पर वे काबिज हैं इस सुविधा से प्रॉपर्टी मालिक अपनी प्रॉपर्टी की खरीद फरोख्त कर सकेंगे कर देने का काम शायद के मातर एक सुप तरेशिक रुपे में हमारी सरकान में का काम किया है शाथियो आज लाट दोरा मुक्त ओने का मतलब है आप सब की जमीन की शेर के बराबर रिजिस्ट्री हो हम बैंकों में जाते हैं लोग की लोन देदो बच्चे की पढ़ाई है लोन देदो हमारे साधी है मगर उसके बाद क्या होता है उसके बाद बैंकोड़ा कहता है खेत की जमीन पर तो मैं द्यूमानी जिसका नक्सा है रिजिस्ट्री और गाओं के घर की रिजिस्ट्री होते अधिक्तम ग्रामी नांतल के बच्चे शिक्षा से छूते रह जाते हैं जो बड़े कोलिजों में नहीं जाता अधिक्तम मुश्किल समय पर लोग नहीं मिलता आज दिवाब की रिजिस्ट्री आपके हाथ में होगी तो मुझे लगता है आने वाड़े भविश्य में अगर जाता राजेश्वी विभाग के पास भी अग में टेन कर पाई साथियों अपने आप में एक इत्यासिक कदम आज जंतंतल दिवस पर हम सब मिलकर उठाने जा रहे हैं और मैं उमीद करूंगा कि ये कदम जो शिर्शी से चला है हमारी सर्वेर जनरल की टीम के साथ पंचायत विभाग का दिन रात प्रिश्रम के अगले दो से तीर महीनों के अंदर एक ग्राम पंचायत नहीं 22 जिले हैं हर जिले की 5 ग्राम पंचायत 110 ग्राम पंचायत को भी सिर्शी की तरह हम डिजिटलाइज करकर उनकी लाज दूरा मुक्त बनाने का काप करें और केवल बारत तक ग्रामी डांचा तक ने शेहरों के अंदर भी जहां आज कोई कमी पेशिया है डिजिटलाइजेशन हमारी सरकार का प्रयास है कि रजफ सुमिभाग तमाम रिकोर्डों को डिजिटलाइज करने का काम करें और एक चीज जो आज आपके बीच में संकल्प के तोर पर लेकर ज पर आने का मोका मिला जब हमने नेने लिया कि रेवन्यू डिपार्टमेंट हर महीने के पहले मंगलवार को SDM Office या तैसील के अंदर उपर से लीचे तक SDM से लेकर और नीचे कानूगों तक तमाम अधिकारियों को बिठाने का काम करेंगा जिसके अंदर कर गाओं के किसान की कोई भी राजस्ट समत्रित समस्या है किसी भी व्यक्ति की वोई भी उसके लैंड रिकॉर्ड समत्रित समत्रित सबस्या है वो एक दिन हर महीने के पहले मंगलवार को जाकर तैसीली SDM Office में उसको सुझाने का काम करेंगी साथियों ऐसे कड़म हमारी सरकार उठा रही है तर यह आप है गणत्त्र में गणत्र जाथ करते हैं कि देश को आजाद करने के बाद हम लोग को ने कैसा तंत्र अपना तंक्र यह अपनाया था जिसको गणत्तंत्र कहा हम लोग कंत्र में कहते हैं कि a government by the government, a government is by the people, for the people, of the people. अर्थाथ लोगों की सरकार होती है, लोगों द्वारा बनाई जाती है, लोगों के लिए होती है. और सारा सिस्टम हम अपने आप ट्यार करते हैं, अपनी सरकारे चुनते हैं, नियम बनाते हैं, कानूर बनाते हैं. अंग्रेज भले ही इस देश को छोड़के चला गया, हमने अजादी प्राफ की, लिकुन कुछ चीजें ऐसी छोड़ करके चलेगें, जिसको हम आज दक्री सुधार रहे हैं, बहुत चीने सुधारी हैं, लेकिन एक ये जो विशह लाल डोरा का विशह, ये अंग्रेजों की एक चलाईवी प्रथा गाउं के अंदर हुआ करती थी, कि इस गाउं के चारत्रों फिलाल डोरा बना दिया, लाल डोरा का मतलब एक जैसे ऐसी उसके अंदर एंट्री बहन कर रखी थी, कि सरकार इसके अंदर एंट्र नहीं करेगी, और अपने आप ही पंचैतें इसका इसा कि सरकार इस रहस्तक्षिव क्यों करें, पंचैतें अपने आपने पट लेंगे, लेकिन धिरी धिरे लगा, कि इसमें से धिवाद जादा बढ़ रहे हैं, जगड़े जादा बढ़ रहे हैं, और जो प्रोपर्टी, जो संपती महंगी हो गई है, खास करके शेरों के अंदर जो गाँ आए, बहुत सी कठाईयां पैदा होने लगी, उसका मालिक आत्मी है के निये, इसका पर्मानिय नहीं है, रिष्टी कराने जाते दो रिष्टी करने और ने मना कर दिया है, तब ध्यान मेरा कि लाल दुराक से मुक्ती पाई जाने चाहिए, बहुत लोग की दूसरा है, परिवार पैचान पत्र, अभी तक व्यक्तियों के पैचान तो है, व्यक्ति का नाम भी है, व्यक्ति का अधार काड भी है, परिवार के नाते जैसे बताया हमारे दुष्ण जी ने कि केवर राशन काड तो होता था, लेकिन वो भी मर्जी है, कोई बनवाए चा तो वो 5-10 साल तक उसमें कोई बदल ही नहीं हो पाता था, कोई नया नाम जुड़वाना तो जुड़ नहीं पाता था, तो भागे से अगर कोई परिवार छोड़ गया तो व्यक्ति भगवान को प्यारा आओ गया उसका नाम, उसको कटवाने में तो खर हमारी भी रूचे नह सामने वाड़ा कटता नहीं था, को शिकायत कथा तब कटता था, और अगर पूरे गाओं की आबादी, शहर की आबादी, जिले की आबादी, प्रदेश की आबादी, तो हिसाब लगाते रहते थे, हाँ सन 2011 में इतनी आबादी थी, एक प्रसेंट हर साल बढ़ते चले जाओ आठ साल के बाद, आठ प्रसेंट और बढ़ गई, ठीक से पता कब लगेगा, अगले दस साल के बाद, फिर जबादी अबादी गिनी जाएगी, तब पता लगेगा, उसके कई दोश प्रणाम भी होते थे, लेकिन आज वेगया नहीं क्योग में, आज तो IT का जमाना है, इस IT, Information Technology के समय, क्या मैसा सिस्टम भी बना सकते, कि बिलकुल रियल टाइम, यानि हर समय की जो जानकारी है, वो हमार पस क्यों ना है?